आप सबको स्वागत है आज हम 26 एप्रिल की इश्वर बताना आप मुचे हैं हम सबको कही ना कहीं लगता है कि हम कुछ जादा ही सोच रहे हैं और कभी-कभी हम बहुत ज्यादा सोचने के बर्डन से भार ही फील करते हैं आज परमात्मा इसी चीज के बार में हमें बताएंगे कि हम कैसे कैसे अपने संकलप मनें अउसार कोश्रा करते हैं कोश्राथ यहिंदा खाल और ओачते स Böyle देटेंशierte में फिखने में और हमारे आप संप के पोशी के इसा होगा अगर आप खर रह रहे हैं तो इस उसला करते हमारे तो आ NATO को सब कहार आज अगर थे के डिफटनेंट रूपो फोग तो ब स्टेंट परमातरा कैते हैं अब है कि मनको शृष्ट पॉजीशन में अदिया पॉजीशन कौन सी है उसको समझेंगे पोस बदलने के खेल को समात करने वाले सेह्जयोगिभवा फेस का बार-बार पोस बदलना को कि हमारे संकल्प और उस पेज से दिखाई देती है कहते हैं कि तुम्हारी शकल को क्या हो गया है इत्ते उदास क्यों दिख रहे हो तुम्हारी शकल को क्या हो गया है इत्ते काले क्यों हो गया हो क्या देख लिए भूत देख लिया किसी किने कुछ गलत देख लिया कई बच्चे कभी कभी बोज उठाकर मोटे बन जाते हैं परमात्मा फिजिकल मोटे की बात नहीं कर रहा है वैसे दिखा जाए तो अगर आप बहुत सारा बोज अगर उठाएंगे यह करना है वो करना है तो आपको स्ट्रेस होने के कारण आप ज़्यादा खाना शुरू कर सक से भी लंबे हो जाते हैं हमारे जो संकल्प होते हैं वो इतने लंबे हो जाते हैं सोचना छोटा है थोड़ा सोचना है लेकिन हमें एक नाइन लगाते हैं सोच की ऐसा हुआ तो ऐसे क्या होगा उसने यह बूलने का मतलब क्या होगा और उसका यह बूलने का मतलब है तो यह में अगर मोटापा है तो वह तन्में दिखाई देगा ही देगा कभी बहुत सोचने कि संसकार के कारण अंदाज से भी लंबे हो जाते हैं और कभी दिल शिकस्त होने के कारण अपने को बहुत छोटा देखते हैं बेस शीकस कैसे होते हैं, कोई सिच्चेशन हाई करोध कर दिया, क्या करूब भगवान मेरे से नहीं हो रहा, परमात्मा मेरे से नहीं हो रहा, बाबा मेरे से नहीं हो रहा, मैं करोध के ओपर जीत नहीं पा रहा हूं, या जीत पा नहीं पा रही हूं, और कभी अहंकार आ गया कभी इर्शा आगे कभी manipulation कर दिया हमने ये मिरे को आधियते पसंद नहीं रिकुर प्रमात्मा मैं कब होंगी ठीक कभ होंगा ठीक मैं पता निये मेरे आध्यते कब खतम होंगी मेरे अंदर से मैं अपने आपको यह दुख दे रहा हूं मैं आत्मा मुझे पता ही नहीं है इस पूछ करके तो मेरे से नहीं होता यह आध्यात्म बड़े मुश्किल है और यह क्या होगे दिल शिकस्त के संकल्प हमने करने लगे इसके हमने लाइन बना दी इसका भी भारी पर अपने अंदर बना दिया जबकि होना कैसे चुछ है देखते आगे परमात में कहते हैं फिर तो अपने ऐसे पोज साक्षी होकर देखो कैसे देखो साक्षी होकर जब भी यह कोई फीलिंग आती है हमारे अंदर अपने को डिट अगर कोई आपका दोस होता उसको आप क्या बोलते सिच्वेशन में उसको आप क्या कहते सिच्वेशन और यह बहुत ब्यूटिफुल टेक्निक है अपनी काउंसलिंग करने के अपने आप से ही खुद को बात करनी तो हम जब डिटाइश होकर के किसी को देखते है कोई साथी ह है कोई अगर फ्रेंड है हम इसको किती अराम से उसको सजेशन देता है रहे ऐसमा सोचो ना ऐसे सोचो टेकि जब अपनी बारी आती है तो मश्कुल बटाती है कि हम अपने आपको डिटाश नहीं कर पाते सिच्वेशन से डिटाश करना मतलब क्या हो गया आप अपने आपक फिलिंग्स के बिना करोगे बिना कुछ नेगेटिव फिलिंग्स करोगे तो आप सही सजेशन निकाल पाओगे लेकिन अगर आप मुह में आ करके अपने आपको निकालनी की और तो आप पहले मुह में तो इसको कहते है थर्ड पर्सनालिटी थर्ड पर्सनालिटी को देखना और उसको सजेशन को देना तो यह एक बहुत अच्छा तरीका है सेल्फ आउसने का जो कि हम सीखते हैं ब्रह्मा कुमारी इसमें स्वामान यह सेल्फ टॉक तो अपने ऐसे पोज साक्षी होकर देखो और मन की श्रेश प अपने आपको टेटाच हो करके कुछ समय पर्मात्मा से अटाच हो करके हमें अपने आपको थर्ड परसनालिटी देख करके पर्मात्मा के साथ मिल करके पर्मात्मा इसको करना क्या चाहिए यह मेरा फ्रेंड इसको करना क्या चाहिए हो आप ही लेकिन आप उनसे पूछ रह मुश्यार किसके साथ